नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Jayam Recipes यूट्यूब चैनल पर। आज हम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे मिक्स वेजिटेबल सब्जी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और हम इसे मिट्टी के बर्तन में बना रहे हैं। अगर आपको इसमें कुछ और भी मसाले डालने हैं तो आप ये डाल सकते हैं, बना सकते हैं। बहुत ही आसान सी और स्वादिष्ट सी सब्ज़ी। तो इसे बनाने के लिए मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। हम ये सभी मध्यम आंच पर करेंगे। इसमें हम राई और ज़ीरा डालेंगे। राई को चटपटाने देंगे। इसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। अदरक लहसुन को भूनने के बाद दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। बस इसे चीरे लगाना है और कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसी के साथ हम करी पत्ता के पत्ते डालकर इसे मध्यम आंच पर दो मिनट तक भूनते रहेंगे। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं प्याज कैसा भून गया है। अभी हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर। तो यहाँ पर एक बड़ा प्याज और दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे। टमाटर को हम अच्छे से दो मिनट तक मिलाते हुए पकाएंगे। अभी हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो हम देख लेते हैं कि सब्जियाँ क्या-क्या है। यहाँ पर है ये बैंगन और बीन्स, यहाँ पर चौलाई और इसी के साथ है ये पम्पकिन कटा हुआ, फूलगोभी, तुरई और लौकी। इन सारी सब्जियों को हमने अच्छे से धोकर काट लिया है। तो सारी सब्जियाँ हम एक एक करके इसमें डालेंगे। सबसे पहले लौकी, इसके बाद पम्पकिन और बाकी की सारी सब्जियाँ एक ही साथ में इसमें डालकर हम इसे अभी तेज़ आंच पर पाँच मिनट तक पकाएंगे। इस सब्ज़ी को पकाने से पहले हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर एक टीस्पून, हल्दी वन फोर टीस्पून, इसी के साथ डालेंगे एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर मैंने आधा टीस्पून नमक डाला है, आपको ज़्यादा चाहिए हो तो आप इसमें नमक एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। तो अभी हम इस सब्ज़ी को अच्छे से मिलाएंगे। ध्यान रखें कि मिट्टी के बर्तन में सब्ज़ी बनाते समय लकड़ी की चम्मच का ही इस्तेमाल करें, तो इससे ये जो बर्तन है वो ख़राब नहीं होता और सब्ज़ी भी अच्छी बनती है। अभी हम इसे ढक देंगे एक प्लेट से और इसके ऊपर एक कटोरी पानी डालेंगे। ये नॉर्मल वाटर है, नॉर्मल टेम्परेचर का। इसके बाद हम इसे धीमी आंच पर पकाएंगे। तो इस सब्ज़ी को लगभग पकाते हुए सात मिनट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं कि भाप की वजह से इसमें एक्स्ट्रा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाएगी बिना पानी के। मिट्टी के बर्तन में सब्ज़ी बनाते समय हम जब प्लेट ढककर रखते हैं और उसमें एक कटोरी या थोड़ा सा ज़्यादा कम पानी डालते हैं तो इस वजह से ये सब्ज़ी जो है जलती नहीं है, निचले हिस्से में चिपकती नहीं है और बिना पानी के आसानी से ये सब्ज़ी पक जाती है।
बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो अभी हम इसे फिर से ढककर रखेंगे और धीमी आंच पर इसे और 10 से 12 मिनट तक पकाएंगे। तो आप मध्यम से धीमी आंच पर पका सकते हैं और आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार है। तो आप इसे जल्दी से परोसें और इसका आस्वाद दें। इस सब्ज़ी को आप सिंपल सी गर्मा गर्म गेहूं की रोटी, ज्वार की रोटी या फिर किसी भी दाल चावल के साथ आप इसे बहुत ही आसानी से परोस सकते हैं। अगर आपको ये बहुत ही सिंपल सी और स्वादिष्ट सी मिक्स वेजिटेबल सब्जी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और Jayam Recipes पर आप अगर नए हैं, पहली बार ही हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ और एक नई रेसिपी के साथ। तो देखते रहिए Jayam Recipes.